Hello friends, welcome to my channel English speaking with JK और दोस्तो आज हम बात करने जा रहे हैं basic structure तो आपने ये sentence सुने होंगे और मैं क्या करता, और मैं क्या कहता, और मैं क्या बोलता, और मैं किसे बताता तो आपने इस type के sentence सुने भी होंगे और बोले भी होंगे तो इस type के sentence को कैसे बनाते हैं वो आज हम देखेंगे तो इस type के sentence है वो advanced structure में आते हैं और इनको बनाने के लिए generally हम what else could का यूज करते हैं और इसमें जो word जो होता है इसकी जिएगा कोई और word भी हो सकता है जैसे कि whom, whom, या where इस type के word हो सकते हैं तो इनको बनाने का जो formula होता है वो what else could तो सभी में आये गई और जो word है वो change होता रहेगा और plus subject plus word की first form इसमें use की जाती है तो आईए देखते हैं इसके कुछ example और मैं क्या करता? What else could I do? और मैं क्या बोलता? What else could I speak? और मैं क्यूं आता? Why else could I come? और मैं क्या कहता? What else could I say? और मैं किसे बताता? Who else could I tell? और मैं क्या बढ़ता? What else could I teach? और वह क्या खाता? What else could I eat? और हम कहां जाते? Where else could we go? तो दोस्तो इस type के sentence हम what else could या where else could करके यूज करके बनाते हैं और इनकी जगह कोई और word भी यूज हो सकता है जैसे कि हूँ हाँ हमने इतने साथ से sentence देखे तो अगर आपके पास कोई और नया sentence हो जिसको आपको बनाने में थोड़ी problem हो रही हो तो please comment में लिखके मुझे बताईए और मैं उसको बनाने की कोशिश करवा और कोई और भी किसी topic पे अगर मुझे वीडियो बनाना है तो वो भी मुझे बताईए तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए structure के साथ जय हिंद